हैं आज का lecture most repeated synonyms antonyms. मुझे एक चीज बताओ, ये एक स्लाइड है, ठीक है, आंसर बाद में करना, पहले मुझे ये बताओ कि ये एक स्लाइड है, इस स्लाइड पे हम कितने वर्ड्स याद करने वाले हैं? जब तक आपको आरओआई नहीं पता है, आरओआई मतलब समझ रहे हो क्या है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। आपने अगर इतना समय इस लेक्चर को दिया है तो आप कितने वर्ड सीखे। जब तक आपको ये चीज नहीं पता है आपको कोई भी बेवकूफ बना सकता है। तो हमेशा कोई भी काम करने जाओ उसका आरओआई जरूर देखो कि अगर आप यहाँ पे एक डेढ़ घंटे दे रहे हो तो कितने शब्द सीख पा रहे हो। ठीक, तो मुझे बताओ यहाँ पे एक स्लाइड है और इस एक स्लाइड पे हम कितने शब्द सीखेंगे? इस एक स्लाइड पे हम एक शब्द नहीं बल्कि पांच शब्द सीखेंगे, एक दो तीन चार पांच। तो यहाँ पे जो एक एक स्लाइड है, जितनी स्लाइड्स मैं आपको कराऊंगी इंटू फाइव कर देना, उतने शब्द आपने सीखे हैं, समझ लो रटे हैं क्लास में। ठीक, चलो अब ये मैं यहाँ पे हटा दे रही हूं। अब आप जल्दी से मुझे बताओ परस्पिक्यूअस का सिनोनिम क्या है। सिनोनिम बताना है कि एंटोनिम, या आपको ऊपर बत-, बत-, बताएगा, जो ऊपर इंस्ट्रक्शन लिखा है वो इंस्ट्रक्शन आपको बता देगा कि आपको सिनोनिम्स बताने हैं कि एंटोनिम बताने हैं। जल्दी से। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसका करेक्ट आंसर पहले मैं आपको बताऊं, इसका करेक्ट आंसर है प्रिसाइज। प्रिसाइज का मतलब कोई चीज अगर एकदम क्लियर होती है तो उसको हम प्रिसाइज बोलते हैं। अब समझो इसको याद करने का तरीका क्या है। अगर मैंने बोला परस्पिक्यूअस तो परस्पिक्यूअस पर स्पीच से रिलेटेड है, मतलब जिसकी स्पीच एकदम क्लियर होती है। परस्पिक्यूअस यानी कि स्पीच क्लियर है, स्पीच क्लियर है, सी फॉर क्लियर। तो अगर स्पीच एकदम क्लियर है, मतलब अगर मैंने आपको एकदम सही समझाया है तो जाहिर सी बात है सामने वाले को एकदम सही समझ में भी आया होगा। तो परस्पिक्यू-, परस्पिक्यूअस वर्ड हम कैसे याद करेंगे? स्पीच क्लियर से। स्पीच क्लियर मतलब इसका मीनिंग भी क्लियर हो गया। So option number C is the correct answer. Vague का मतलब क्या होता है? वेग का मतलब होता है अगर कोई चीज क्लियर नहीं होती है तो वेग अनक्लियर है। अनक्लियर का मतलब खुद अनक्लियर होता है। और इनकॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या होता है? सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, Comprehension का मतलब क्या होता है? Comprehension का मतलब होता है कि जो भी चीजें आपको दी गई हैं वो क्लियरली समझ में आ रही हैं। इसी वजह से आपके एग्जाम में एक सवाल भी पूछा जाता है Reading Comprehension करके। Comprehension का मतलब ये होता है कि जितना आपने पढ़ा है वो आपने अच्छे से समझ लिया, ये बोलते हैं Comprehension को। अब इनकॉम्प्रिहेंसिबल यानी कि पढ़ा है वो समझ में नहीं आया, मतलब अनक्लियर है। कभी भी किसी शब्द के आगे I, D, ए जब ये सब लगता है ना तो इसको हम बोलते हैं कि चीजें हमारी इनकॉम्प्रिहेंसिव हैं, यानी कि क्लियर नहीं है। ठीक, इतनी चीज मेरे ख्याल से आप सबको समझ में आ गई। तो यहाँ पे हमने एक स्लाइड पे पांच वर्ड्स कर लिए हैं और ये शब्द आपके एग्जाम में सात बार रिपीट हुआ है। ये जो मैंने नीले पेन से यहाँ पे लिखा है ना, इस पे जरूर गौर करिएगा। अगर मैं भूल भी जाऊं तो भी आप गौर करिएगा, सात बार ये एग्जाम पूछा गया, ये शब्द आपके एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट वर्ड है एगनी। पांच बार ये शब्द आपके एग्जाम में पूछा गया है। सबसे पहले आप मुझे इसका मीनिंग बताओगे, अम, सबसे पहले आप मुझे मीनिंग नहीं आंसर बताओ क्या है इसका।
आंसर क्या होगा इसका एगनी वर्ड का, बताओ कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ एकदम स्पीड में, है ना। मजा तो तभी आएगी ना जब मैंने कुछ पूछा, आपने फटाफट आंसर किया, तभी तो मजा आएगी। तो क्या होगा इसका मतलब? क्विक क्विक क्विक, जल्दी से देखो, जिसका आंसर नहीं आया है समझो इसको याद कैसे करेंगे। अग्नि वर्ड जब आप बोलोगे तो क्या, इस वर्ड को एक बार मेरे साथ बोलो, तो इस वर्ड को बोलने पे क्या अग्नि नहीं निकल के आ रहा है? अग्नि, अग्नि का मतलब होता है आग, और आग में शरीर छोड़ो, अगर जरा सी उंगली भी जल जाती है ना तो बहुत पेन होता है। बोलो हाँ कि ना, होता है पेन कि नहीं होता है? अग्नि में अगर जरा सी फिंगर भी लग जाती है तो बहुत ज्यादा पेन होता है, बहुत ज्यादा दर्द होता है। क्लियर? तो बस अग्नि वर्ड हमें याद हो गया, अग्नि से, अग्नि में जरा सा भी बॉडी का कोई भी पार्ट जाता है तो पेन होता है, तो इसका मतलब हो गया पेन, यानी कि C is the correct answer. Plain का मतलब होता है सादा, और कंफर्ट का मतलब होता है बहुत ही कंफर्टेबल सिचुएशन, जब आप बड़ा कोजी फील करने लगते हो। और एक्सकेसी वर्ड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है गजब की हैप्पीनेस। जैसे आप किसी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो चार पांच महीने छह महीने से, कुछ कुछ लोग तो दो दो तीन तीन साल प्रिपेयर करते हैं, अब रिजल्ट आया और आपको पता चला कि आपका एग्जाम में क्वालिफाई हो गया है, तो जो वो फीलिंग होती है ना उसको हम एक्सकेसी बोलते हैं। That is something insanely awesome. ठीक, अब समझो, अब ये वाला जो वर्ड है ये आपके एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो इसको याद करने का एक सीधा साधा मैं आपको ट्रिक बताऊं। जब आप एक्सकेसी वर्ड लिखोगे तो पहले मन में ये अपने, मुझे बताओ मन में सोच के कि एबीसीडी जब हम पढ़ते हैं तो सी पहले आता है कि एस पहले आता है? जब हम अपने मन में एबीसीडी पढ़ते हैं तो सी पहले आता है या फिर एस पहले आता है? एबीसीडी जब पढ़ते हैं तो सी पहले आता है, तो इस स्पेलिंग में भी सी पहले आएगा, ठीक है, फिर आपका एस आएगा, ठीक, पहले सी आएगा फिर एस आएगा। तो it is very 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 simple, I hope you get that. E C S T A S Y, ecstasy, इसका भी मतलब होता है हैप्पीनेस, ठीक, क्लियर है? देखो ये जो स्पेलिंग है, मुझे, मैं सच बात बताऊं तो ये एग्जाम में बड़ा कंफ्यूजिंग, बहुत कंफ्यूज करती है, सी पहले आएगा कि एस पहले आएगा। तो बस छोटी सी ट्रिक है, एबीसीडी बोलो तो, तो एबीसीडी में भी तो सी पहले आता है, तो एक्सकेसी की स्पेलिंग में भी सी पहले आएगा, दैट्स इट, बस, ठीक। तो यहाँ पे भी हमने पांच वर्ड्स और कर लिए, पांच पहले किए थे, हमारे दस वर्ड्स हो चुके हैं। जितने वर्ड होते जाएं यहाँ पे लिखते जाओ। अरे बाबा रे, अब्सटेन वर्ड दस बार एग्जाम में पूछा गया है, एब्सटेन वर्ड दस बार एग्जाम में पूछा गया है। मुझे बताओ इसका मीनिंग क्या है, meaning in the sense means इसका सिनोनिम क्या है, जल्दी बताओ एब्सटेन वर्ड का। आंसर uh, तो आप लोग कर ही रहे हो, मैं देख रही हूँ, I am really feeling good कि आप सब आंसर कर रहे हो, लेकिन बात इसकी है कि आंसर के साथ साथ ये कितने लोगों को एग्जैक्टली एज इट इज दिमाग में छप गया है, कितने लोगों के संग ऐसा हुआ है कि ये चीज एग्जाम में एज इट इज छप गई है दिमाग में।
मैं बताऊं एक ट्रिक बताऊं आपको बढ़िया सी। अगर कभी भी दाग लगता है, कोई नया कपड़ा किसी ने पहना है, तो हमेशा इंसान दाग से दूर रहना चाहता है, है ना। अगर कपड़े में भी दाग लग गया है तो उस कपड़े को दूर कर देगा। आप बताओ, आपने एक व्हाइट शर्ट पहनी, येलो पहनी, पिंक पहनी, कोई भी शर्ट पहनी, उसमें दाग लग गया है, धब्बा, स्टेन, तो आप उसको दूर कर दोगे ना? हाँ कि ना? दूर करोगे ना? कोई ट्रिक नहीं है, आपकी लाइफ से रिलेट करा रही हूं मैं कि भाई अगर आपने कोई शर्ट ली, उसमें धब्बा लग गया, स्टेन लग गया, तो आप उसको दूर करोगे ना। तो एब्सटेन वर्ड का भी मतलब होता है दूर करना, रिफ्रेन करना, सिंपल। और याद भी हो गया आपको कि भाई शर्ट में जब स्टेन लग जाता है, धब्बा लग जाता है, तो हम उसको दूर करते हैं, तो अब्सटेन मतलब दूर करना, रिफ्रेन करना। अच्छा, अब एक एक वर्ड करते हैं। इंडल्ज वर्ड का मतलब सबको पता होगा। इंडल्ज वर्ड का मतलब होता है इन्वॉल्वमेंट। मैं कितना ज्यादा इंडल्ज हूं इस लेक्चर में, मतलब मैं कितना ज्यादा इन्वॉल्व हूं इस लेक्चर में, ठीक है। फिर आ जाएगा सेलरिटी। सेलरिटी का मतलब होता है स्पीडली कोई, कोई किसी चीज को करना, जैसे बोलते हैं बहुत ही ज्यादा स्पीडी रिकवरी है, बहुत जल्दी जल्दी रिकवरी हो रही है। एंड अकाउंटमेंट का मतलब होता है इक्विपमेंट। जैसे इक्विपमेंट वर्ड बहुत कॉमन है, हाँ कि ना, है कॉमन की नहीं है? जैसे मैंने बोला इक्विपमेंट, इक्विपमेंट, तो भाई ये इक्विपमेंट वर्ड बहुत कॉमन है, है ना, ये इक्विपमेंट वर्ड बहुत कॉमन है, सबको पता होगा, पर ये नहीं पता होता है। तो अकाउंटमेंट वर्ड का मतलब भी इक्विपमेंट ही होता है, सिंपल। ठीक, सारे वर्ड्स याद हो गए, बहुत बढ़िया। तो 10 अभी तक हुए थे, प्लस ये 5 भी हो गए, हमारे 15 वर्ड्स हो चुके हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके दिमाग में ये नंबर होना चाहिए कि आप अगर यहाँ पे मेरा लेक्चर लेने आए हो तो कितने शब्द है जो आप प्रिपेयर करके जा रहे हो, आपका आरओआई कितना है इस लेक्चर का, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या है? आपका समय जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो। 10 बार ये लेक्चर पूछ दिए, शब्द पूछा गया है आपके एग्जाम में। 15 वर्ड्स हमारे ऑलरेडी हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, डायर। सिनोनिम बताओ मुझे डायर का। सबसे पहले तो मीनिंग बताओ क्या होता है डायर का, फिर सिनोनिम पे आना। बताओ। अच्छा, थोड़ा सा आपसे जनरल नॉलेज का एक सवाल पूछूं, जनरल नॉलेज का। जलियांवाला हत्याकांड जो था वो किस जनरल ने कराया था, बताओ। देखते हैं कितने लोगों को हिस्ट्री का ये सवाल पता है। जलियांवाला जो हत्याकांड था वो किस जनरल ने कराया था, बताओ बताओ बताओ। बहुत ही ज्यादा भयानक हत्याकांड था, किसने कराया था? जनरल डायर ने, है ना। तो बस डायर का भी मतलब होता है जब कोई चीज बहुत ही ज्यादा भयानक होती है, भयानक होती है बहुत ज्यादा। तो चारों ऑप्शंस में भयानक का मतलब क्या है? घासली। और घासली वर्ड को याद करने का तरीका क्या है? घोस्ट। घोस्ट का मतलब होता है भूत, और भूत होता है भयानक, डरावना, ठीक है। तो घासली का मतलब हो गया घोस्ट की तरह, घास्ट, घोस्ट मतलब भयानक, इसका मतलब भयानक हो गया। और डायर, जनरल डायर ने कराया था जलियांवाला हत्याकांड, if I am not wrong, है ना। तो बस उनका भी मतलब हो गया कि वो बड़े भयानक से इंसान थे, तभी तो उन्होंने ये कराया था। तो डायर और घासली आपस में दोनों कनेक्टेड है, दोनों सिनोनिम्स हैं। फॉर्चुनेट का मतलब होगा यार कौन कितना फॉर्चुनेट है, किसकी किस्मत कितनी अच्छी है। अनफॉर्चुनेट मतलब अनलकी है।
रिलायंट का मतलब क्या होता है, किसी, ये वर्ड ऐसे लिखो, रिलायंट का मतलब होता है किसी के ऊपर आप रिलायंस, रिलायंस, रिलायंस कंपनी का नाम सुना है, रिलायंस, रिलायंस एक ऐसी कंपनी है जिसके ऊपर आप लोग रिलाय करते हो, तो रिलाय करने का मतलब ही होता है डिपेंड करना। और फ्यूरियस का मतलब तो हो जाएगा बहुत ही ज्यादा गुस्से में, मतलब किसी का आपने कोई, किसी ने मेहनत करके खूब बड़ा सी पेंटिंग बनाई है और आपने उसकी पेंटिंग पे पानी डाल दिया, गलती से आपसे पानी गिर गया, तो वो एकदम फ्यूरियस, एकदम एंग्री हो जाएगा, ठीक है। तो फ्यूरियस का मतलब तो ये होता है। मेरे ख्याल से सारे शब्द आपको याद हो गए होंगे अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे डायर, जनरल डायर ने क्या कराया था, हत्याकांड कराया था, मतलब वो भयानक थे, तो डायर का मतलब भयानक होता है, घोस्ट भी भयानक होता है, तो घोस्ट से बना घासली, तो इसका आंसर हो जाएगा घासली। फॉर्चुनेट मतलब किस, किस्मत, और रिलायंट वर्ड रिलायंस कंपनी से याद हो गया, रिलायंस का मतलब होता है किसी के ऊपर रिलाई करना, डिपेंडेंट होना, और फ्यूरियस का मतलब हो जाएगा बहुत ज्यादा गुस्सा, ठीक। तो ये शब्द आपके एग्जाम में, अरे बाबा रे, मैंने, मुझे लगा यार यहाँ पे पांच या छह लिखा होगा, ग्यारह बार ये डायर वर्ड आपके एग्जाम में पूछा गया है एंड हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट बता रही हूँ, बहुत से लोग थे जिनको ये नहीं पता था। पंद्रह वर्ड्स हमने पैसे पहले ही कर लिए थे, पांच और हो गए, यानी कि ट्वेंटी वर्ड्स तक हो चुके हैं। जितने होते जाएं लिखते जाओ, ठीक है। रेटिसेंट, रेटिसेंट वर्ड का मीनिंग बताइए जल्दी से सब लोग, जल्दी से। एक चीज बस ये याद रखना है आपको, एक चीज यहाँ पे आपको सिनोनिम पूछा है रेटिसेंट का। देखो रेटिसेंट वर्ड अगर हम बोलेंगे तो आप इस शब्द को अच्छा बोल के देखो, रेटिसेंट रहते हैं शांत, रहती है रहती है शांत, रेटिसेंट रहती है शांत, कुछ रिलेट कर पा रहे हो? रेटिसेंट रहती है शांत, तो रेटिसेंट का मतलब हो गया वो बंदी जो शांत रहती है, जो बहुत ज्यादा रिजर्व्ड है, जो बहुत ही ज्यादा कम बोलती है, तो उसको हम रेटिसेंट बोलते हैं और टैकीटर्न बोलेंगे। तो B is the correct answer. Reticent और टैकीटर्न ये इतना एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन दोनों का मतलब होता है, रेटिसेंट का मतलब रहती है शांत, रहती है शांत मतलब कि रिजर्व्ड, तो रेटिसेंट, रिजर्व्ड और, और, और टैकीटर्न ये आपस में सिनोनिम है। गैरुलस का मतलब क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा बोलने वाला इंसान, बकबकी, फालतू बक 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 जो करता रहता है, गैरुलस। लक्वेशियस का भी मतलब होता है ब्लॉक मतलब टॉक, जो बहुत ज्यादा बोलता है, बहुत ज्यादा टॉकेटिव है, तो टॉकेटिव, लक्वेशियस, गैरुलस, इन सब का मतलब हो जाएगा बहुत ज्यादा बोलने वाला इंसान, ठीक। और टैकीटर्न का मतलब होगा रेटिसेंट, रिजर्व्ड, यानी कि जो कम बोलता है, ठीक है। मैं आप, आपसे आगे रिवीजन के तौर पे पूछ सकती हूँ, तो याद रखना बीस वर्ड्स पहले भी हो गए थे, ये पांच हो गए हैं, तो ट्वेंटी फाइव। और ये शब्द जो रेटिसेंट है और टैकीटर्न है, रेटिसेंट, टैकीटर्न, रिजर्व, इन सब का मतलब होता है कम बोलना, और गैरुलस, टॉकेटिव और लक्वेशियस का मतलब होता है ज्यादा बोलना। ट्वेंटी फाइव तक हमारे पास हो चुके हैं, हमने यहाँ पे एक नंबर लिख दिया ट्वेंटी फाइव। शाल्टन, किसने किसने शाल्टन देख रखा है, शाल्टन सीरियल?
जल्दी जल्दी, क्विक। शार्लटन वर्ड का मतलब किसको पता है, देखते हैं क्या होगा। देखो शार्लटन मैं बोल सकती हूँ, मतलब इसको पाखंडी भी आप बोल सकते हो, मतलब दिखावा करना कि मुझे ये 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 आता है जो कि एक्चुअल में नहीं आता है, उसको हम शार्लटन बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, सात बार एग्जाम में पूछा गया है। मतलब क्वैक, इसका सिनोनिम क्वैक हो जाएगा। आइडलनेस मतलब आइडल रहना, बोगस मतलब बोरिंग, और कंडेम करने का मतलब होता है किसी चीज को कंडेम करना मतलब आप हटा रहे हो, मना कर रहे हो, तो कंडेम करना उसको बोलते हैं। ठीक है, सारे वर्ड्स हमें याद हो गए। बस ये जो आपका शार्लटन और क्वैक है, मुझे पता है ये आपको, आपको क्या यहाँ पे बैठे 80% स्टूडेंट्स को ये शब्द कंफ्यूज कर रहा था, शार्लटन और क्वैक, अब क्लियर हो गया। जैसे मैंने बोला यार मैं तो मैथ्स में बहुत अच्छी हूँ, मैं बहुत दिखावा कर रही हूँ, मुझे तो ज्योग्राफी पूरी याद है, मेरे फिंगर टिप्स पे सारे फॉर्मूले रटे हैं मुझे मैथ्स के, पर एक्चुअल में मुझे नहीं आता है। तो I am just over exaggerating of the skill that I really don't have, that is charlatan and quack. ठीक, बहुत बढ़िया। So quack is the correct answer. 25 plus 5 30 words तक हमारे हो चुके हैं। इसके जो, अच्छा मैं आपको एक चीज बताऊं इस लेक्चर की सबसे खास बात, यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि सिर्फ ये शब्द एग्जाम में रिपीट हुआ है, इसके ऑप्शंस मैंने खुद डाले हैं और जो इसके ऑप्शंस हैं वो भी आपके एग्जाम्स में आए हुए ऑप्शंस हैं। आपको लग रहा होगा स्ट्रॉन्ग, इतना इजी वर्ड भी आता है एग्जाम में, तो हाँ आता है। ठीक, सबसे पहले तो ये समझो हाँ आता है। अब आप मुझे रिकेट का सिनोनिम बताओ क्या होगा, रिकेट वर्ड का सिनोनिम क्या होगा, सभी लोग बताएंगे। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आ, आपने रिकेट्स वर्ड का नाम तो सुना होगा, है ना, ये एक बीमारी है, ठीक है। तो रिकेट एक बीमारी है और बीमारी में लोग वीक होते हैं कि कमजोर होते हैं? मैं रिकेट बीमारी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं जनरल सेंस में आपसे बोल रही हूँ, जनरल सेंस में आपसे बोल रही हूँ किसी भी बीमारी की बात, कि अगर हमारे सेंस में हम किसी बीमारी की बात करेंगे अगर, तो बीमारी में इंसान कमजोर होता है कि वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है, क्या होता है? कमजोर होता है कि स्ट्रांग होता है बीमारी में? बीमारी में इंसान वीक होता है, तो बस रिकेट भी एक बीमारी है, इसमें भी इंसान वीक हो जाएगा, तो ये इसका आपका हो जाएगा सिनोनिम हो जाएगा। ठीक है, स्ट्रॉन्ग, सॉलिड और फर्म, ये क्या है, ये इसका हो जाएगा ऑपोजिट, स्ट्रॉन्ग, सॉलिड, फर्म।
ठीक है, तो रिकेट एक बीमारी है, बीमारी में इंसान वीक होता है, तो रिकेट में भी इंसान वीक हो जाएगा, वीक इसका आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। तो हमारे पास थर्टी हो गए थे, पांच और ये हो गए हैं थर्टी फाइव। सारे शब्द आप देखते जाओ और आप ये भी देखते जाना कि कितना ज्यादा, कितना ज्यादा आप यहाँ पे सीख रहे हो। सभी लोग इसका आंसर करेंगे, आपके पास प्रॉपर टाइम है। क्या हुआ, कंफ्यूज हो गए? मुझे पता है इसमें आप लोग कंफ्यूज हुए होंगे, जाहिर सी बात है। फिलहाल वेरेशियस वर्ड सात बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। समझो, कोई इंसान वीर है, ब्रेव है, करेजियस है, तो वो हमेशा हमेशा सच बोलेगा। तो ठीक है, वीर है इसलिए वो हमेशा सच बोलेगा। कभी आपने देखा है यार ये बहुत ही वीर पुरुष है लेकिन ये झूठ बोलता है। वीर होगा कोई इंसान, ब्रेव होगा या करेजियस होगा, कुछ भी होगा, वो हमेशा सच बोलेगा। तो वेरेशियस का मतलब है कि वो वीर है और वीर है तो वो सच बोलेगा, तो वेरेशियस का सिनोनिम हो जाएगा ट्रू। ब्रेव और करेजियस का भी मतलब होता है वीर से ही रिलेटेड होता है। हम्म, तो जो इंसान वीर है, ब्रेव है या करेजियस है, वो हमेशा ट्रूथ बोलेगा, सच बोलेगा। वेरेशियस का मतलब ट्रूथफुल होता है, ब्रेव और करेज नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है। ब्रेव का मतलब, करेज का मतलब होता है जो बिना डरे जाके लड़ ले, सामना कर ले। जैसे होता है ना यार इसने शेर से मुकाबला कर लिया, ये कितना ब्रेव है, कितना करेजियस है। वेरेशियस का मतलब होता है वो बंदा जो सच बोले। वेरेशियस का मतलब ब्रेव और करेजियस से दूर दूर तक रिलेटेड नहीं है, ठीक। और फिर आपका आ जाएगा रिडंडेंट। रिडंडेंट वर्ड का मतलब क्या होता है, जैसे कि मैंने बोला वेट वाटर, मैंने बोला वेट वाटर, या फिर मैंने बोला एंग्री मॉब, या तो मैंने बोला लेफ्ट साइड। तो ये सब क्या है, ये सब क्या है, ये सब हमारे रिडंडेंट वर्ड हैं। रिडंडेंसी की एरर भी खूब पूछी जाती है एग्जाम में। अगर आपने लिखा है वाटर, तो वाटर तो पहले से ही वेट है ना, तो वेट लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपने लिखा है मॉब, तो मॉब का मतलब ही होता है कि खूब गुस्से वाली पब्लिक जो एक साथ शोर मचा रही है, तो उसके संग एंग्री लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपने लिखा है लेफ्ट, तो लेफ्ट तो पहले से ही एक साइड है ना, तो आपको दोबारा साइड लिखने की जरूरत नहीं है। ये सारी चीजें एग्जाम में पूछी गई है। एक और चीज एग्जाम में बहुत पूछी जाती है, पास्ट हिस्ट्री। भाई अगर आप हिस्ट्री लिख रहे हो तो हिस्ट्री का मतलब तो वैसे ही हो गया कि पास्ट, तो इसके संग दोबारा पास्ट नहीं लिखा जाता। तो इसको रिडंडेंसी बोलते हैं कि जब जितना रिक्वायर्ड नहीं है उससे ज्यादा आप शब्द यूज कर रहे हो जिसका रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो आपका रिडंड तो रिडंडेंट वर्ड का मतलब मेरे ख्याल से क्लियर हो गया। तो वेरेशियस का सिनोनिम क्या होगा, ट्रूथफुल, ब्रेवियस और करेजियस नहीं होगा, ठीक। पांच वर्ड्स हमने फिर से कर लिए हैं, हमारे फोर्टी वर्ड्स हो चुके हैं, क्या बात है। आगे बढ़ते हैं, चलो सिमिलर मीनिंग बताइए वेनीर का, और ये पांच बार पूछा गया। वेरेशियस मतलब truthful, veneer is something different, बताइए क्या होगा यहाँ पे।
बिग ब्लंडर भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, बिग ब्लंडर, यस। आप बिग मिस्टेक लिख सकते हो, बिग ब्लंडर नहीं लिख सकते हो। ब्लंडर का तो मतलब वैसे ही है कि बहुत बड़ी मिस्टेक। ये सारे रिडंडेंट वर्ड्स हैं। क्या होगा इसका आंसर? मुझे ऐसा फील आ रहा है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे मुझे पता नहीं क्यों ऐसा फील आ रहा है कि कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो मेरे Vocab के पेड बैच से भी हैं, मुझे पता नहीं ऐसा फील आ रहा है, सच बताना हो ना आप लोग। वेनीर वर्ड का मतलब होता है रिस्पेक्टेड, और इसको याद करने का तरीका क्या है, हिंदुइज्म में वानर की बहुत रिस्पेक्ट होती है क्योंकि वानर को हनुमान जी का रूप माना जाता है। आप में से जितने भी लोग हिंदूज हैं या फिर नहीं भी हो तो आपको ये चीज पता होगी कि हनुमान जी को हिंदू लोग वानर का रूप मानते हैं, है ना, कि हनुमान जी का रूप देखते हैं वानर में। तो जिस तरीके से भगवान हनुमान की प्रार्थना होती है, वानर को भी बहुत रिस्पेक्ट किया जाता है। तो वेनीर मतलब हो गया बहुत रिस्पेक्ट करना। डीफेम मतलब फेम यानी कि पॉपुलर करना, डीफेम यानी कि किसी की पॉपुलैरिटी खत्म करना। अनयूजुअल यानी कि कोई चीज जो यूजुअल नहीं है, कॉमन नहीं है। टेस्टी यानी कि हम्म, बहुत ज्यादा डिलीशियस। तो सारे वर्ड्स आपको याद हो गए अच्छे से। वेनीर वर्ड का सिनोनिम रिस्पेक्टेड है क्योंकि हिंदू लोग वानर की रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि वानर में भगवान हनुमान की तस्वीर दिखती है उन लोगों को। तो ठीक है, पांच बार ये वर्ड रिपीट हुआ है। We are done with forty words, forty और पांच ये फोर्टी फाइव हो गया। जितना भी हुआ करे यहाँ पे लिख दिया करो ताकि एंड में आपको बार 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 काउंट ना करना पड़े, ठीक है। जल्दी से क्या होगा इसका आंसर बताऊं? बाजार। बाजार में क्या होता है, बाजार में हर कोई अलग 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 कपड़े पहनता है, बड़े स्ट्रेंज स्ट्रेंज तरीके के कपड़े पहनते हैं बाजार में सब लोग। तो बस बाजार का मतलब हो जाएगा स्ट्रेंज, पेक्यूलियर, दैट्स इट। और ठीक है, कॉमन का मतलब होगा एक जैसा, तो बिजायर का आप ऑपोजिट बोल सकते हो कॉमन, है ना। इसका सिनोनिम तो पेक्यूलियर है, स्ट्रेंज है। और इसको याद करने का तरीका भी मैंने आपको बता दिया कि आप किसी एक ऑफिस में जाओ या किसी एक यूनिफॉर्म आपने पहनी है स्कूल में, सबके कपड़े एक जैसे हैं, अजीब नहीं लगता देखने में। लेकिन जब आप बाजार, मतलब बाजार में जाओ तो किसी ने लुंगी पहनी है, किसी ने दुपट्टा डाला है, किसी ने सूट पहना है, किसी ने नेकर पहना है, बड़ा अजीब लगता है। सब स्ट्रेंज स्ट्रेंज तरीके के कपड़े पहनते हैं बाजार में। तो बस बिजायर वर्ड पेक्यूलियर और स्ट्रेंज हो गया। ल्यूसिड का मतलब हो गया एकदम क्लियर है, एकदम ल्यूसिड है। अब इस ल्यूसिड से मैं आपको यहाँ पे तीन शब्द याद कराने वाली हूँ। ल्यूसिड वर्ड का मतलब क्लियर होता है, ये हम सबको पता है, लेकिन अगर ये ल्यूसिड वर्ड किसी शब्द के अंदर आ रहा है तो उसका भी मतलब क्लियर ही होगा। जैसे एक ल्यूसिड हो गया, एक आपका पेल्यूसिड हो गया और एक आपका हो गया एल्यूसिडेट।
हमने यहाँ पे क्या नोटिस किया, हमने यहाँ पे ये नोटिस किया है कि हर में देखो आपके में ल्यूसिड यहाँ पे भी आया, ल्यूसिड यहाँ पे भी आया, ल्यूसिड यहाँ पे भी आया। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हमने यहाँ पे एक शब्द की मदद से तीन शब्द और याद कर लिए, ठीक है। ल्यूसिड, पेल्यूसिड, एल्यूसिडेट, तीनों में ल्यूसिड आ रहा है, तीनों का मतलब होता है क्लियर, ठीक। और डिलाइट का मतलब हो जाएगा जॉय, एक्सकेसी, अभी हमने एक्सकेसी वर्ड भी किया है ना, हैप्पीनेस, जॉय, एंथुजियाज्म, तो ये भी हो गया हमारे पास। तो तीन शब्द हमने ये कर लिए, 45 एंड 5 कितना हुआ 50, बाकी दो ये भी हैं 52 प्लस 2 आप अलग से रखो, बाद में एंड में ऐड कर देंगे। अभी हमारे पास 50 वर्ड्स हो चुके हैं, 2 अलग से चल रहा है। चलो 2 आप लोग छोड़ दो ताकि कैलकुलेशन में आसानी रहे। 50 हो गया है। इंट्रिकेट, सिनोनिम बताओ इंट्रिकेट का, सब लोग बताओ, एकदम लाइन से पढ़ते जाएँगे पढ़ते जाएँगे, कोई इशू किसी को आना ही नहीं है, ठीक है। इंट्रिकेट सिनोनिम बताइए, इंट्रिकेट का क्या होगा, सभी लोग लाइन से, क्या होगा सिनोनिम इंट्रिकेट का। अच्छा मैं आपको, अगर मैंने आपसे बोला कि यार एक वर्ड है रियल, एक मैंने वर्ड लिखा रियल, रियल का मतलब होता है जब कोई चीज ओरिजिनल होती है, तो क्या आप मेरे से ये बोलोगे कि मैम रियल वर्ड को याद करने का भी ट्रिक बता दो? क्या आप मुझसे बोलोगे? जब मैं बात किया करूँ तो जरूर मेरे से बात किया करो। मुझे पता है एक टाइम ऐसा लगने लगता है कि I am sitting in a classroom और इस क्लासरूम में इतने स्टूडेंट्स बैठ के मेरा लेक्चर ले रहे हैं, तो क्लासरूम वाली फीलिंग मुझे भी आती है, तो आपको भी आनी चाहिए। तो जब मैं कुछ पूछा करूँ तो सब लोग जवाब दिया करो। बताओ, अगर मैंने आपको एक वर्ड कराया है रियल, और रियल का मतलब मैंने बोल दिया, रियल का मतलब होता है ओरिजिनल, जब कोई चीज ओरिजिनल है, रियल है, तो उसको हम रियल बोलेंगे। तो क्या आप मेरे से बोलोगे कि आप मैम इसका ट्रिक बताइए? आप मेरे से बोलोगे कि रियल वर्ड का ट्रिक बताइए? बोलोगे? नहीं बोलोगे, क्योंकि यार ये बड़ा सिंपल है। आप ट्रिक किसकी पूछते हो? जो कॉम्प्लेक्स होता है, जो कॉम्प्लिकेटेड होता है, जो डिफिकल्ट होता है, उसी की आप ट्रिक पूछते हो। इसी वजह से आप रियल वर्ड की ट्रिक कभी नहीं पूछोगे, इसकी ट्रिक पूछोगे क्योंकि ये कॉम्प्लिकेटेड है, है ना। तो ट्रिक हम उसी की पूछते हैं, ट्रिक हम उसी की पूछते हैं जो कॉम्प्लेक्स होता है। तो इंट्रिकेट में ट्रिक आया, और ट्रिक हम किस शब्द की पूछते हैं? जो कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो इंट्रिकेट का मतलब हो जाएगा कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लेक्स। सिंपल वर्ड का मतलब हो जाएगा कि बहुत ही सिंपल है, बहुत ही इजी है। जेंटल वर्ड हो जाएगा बहुत ही जेंटल, बहुत ही माइल्ड, तो ये माइल्ड हो जाएगा। और कैजुअल वर्ड का मतलब हो जाएगा मतलब बड़ा कैजुअल सा बिहेवियर है, बिल्कुल भी फॉर्मल नहीं है। जैसे होता है ना बड़ा कैजुअल सा बिहेवियर है, किसी इंसान को इंसान आया हेलो गुड इवनिंग मैम, ये हो जाएगा फॉर्मल बिहेवियर। लेकिन अगर आपका दोस्त है तो आप क्या बोलोगे, अरे यार इतने दिनों बाद मिले हो, समय मिल गया, तो ये बड़ा बड़ा ही आपका बिल्कुल भी फॉर्मेलिटी नहीं दिख रही होगी, तो इसको कैजुअल बिहेवियर कहते हैं, ठीक। तो आपको याद हो गया, ट्रिक हम उसी वर्ड की पूछते हैं जो कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो इंट्रिकेट मतलब ट्रिक, ट्रिक हम उसकी पूछेंगे जो कॉम्प्लिकेटेड होगा, तो इंट्रिकेट का सिनोनिम हो जाएगा कॉम्प्लेक्स, यानी कि कॉम्प्लिकेटेड, ठीक। पाँच वर्ड हमारे हो चुके हैं, तो इसमें हमने पाँच लिख दिया और टोटल हमारा हो गया 55। दैट्स अमेजिंग।
अब जितना वर्ड हुआ है यहाँ पे ऐसे करके फिर से लिख लो। आगे बढ़ते हैं, इम्बेल, इम, इम्बेसाइल, एक वर्ड होता है इम्बेसाइल, दिस इज इम्बेसाइलिक। इसका मतलब क्या होगा? उसी से रिलेटेड है यार। अच्छा बस इस शब्द को बोल के देखो मेरे साथ, मेरे सामने इस वर्ड को बोलो, इम्बेसिलिक, तो इसमें सिली वर्ड नहीं आ रहा है। जब इस शब्द को बोलोगे तो क्या इस वर्ड को बोलने पे एक सिली साउंड नहीं आ रहा है? जहां पे भी बैठे हो, चाहे आपके कान में ईयरफोन लगा हो चाहे ना लगा हो, एक बार इस शब्द को बोलिए मेरे साथ और मुझे बस ये बताइए, जैसे कि हमने इंट्रिकेट वर्ड में ट्रिक वर्ड निकाला, तो उसी तरीके से इस शब्द को बोलने पे क्या इसमें सिली वर्ड नहीं आ रहा है? इम्बेसाइल में क्या सिली नहीं आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है, सिली सिली आ रहा है ना इसको बोलने पे। तो बस ये समझो कि इसका मीनिंग भी यही होता है कि इसका मतलब होता है silly, foolish. So this is the correct answer. Sage का मतलब तो हो जाएगा साधु संत महात्मा, बहुत ही ज्यादा इंटेलेक्चुअल। परसुएड करने का मतलब होता है किसी को मनाना, किसी को पटाना, किसी को कन्विंस करना। आपने कभी किसी को कन्विंस करा है? कभी भी किसी को कन्विंस करा है किसी भी चीज के लिए? जैसे कि आपको अपने पापा के संग कहीं घूमने जाना है तो आप दो तीन दिन पहले से उनको कन्विंस कर रहे हो रुपए के लिए, मनाना, पटाना, ठीक। और डिसिडेंट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को मना करना यानी कि डिसअग्री करना, मना करना यानी कि डिसअग्री करना। अब इस चीज को मैं आपको थोड़ा सा याद करा दे रही हूँ, समझो। हम लोग हमेशा अग्री वर्ड बोलते हैं, अग्री, ठीक है, और जैसे ही अग्री बोलते हैं तुरंत हमारे दिमाग में दो शब्द और आ जाते हैं, असेंट और कंसेंट। असेंट और कंसेंट। अब हमने क्या किया, हमने इसका ऑपोजिट लिख दिया है, तो ऑपोजिट में डी आ गया है, डिसेंट हो गया है। तो असेंट और कंसेंट का ही ऑपोजिट डिसेंट होता है। चाहे आप डिसेंट बोलो चाहे डिसिडेंट बोलो, इन सब का मतलब होता है डिसअग्री करना। क्लियर है आपको? तो सारे शब्द हमने अच्छे से क्लियरली समझ लिए हैं। एम्बेसिलिक, जब इस वर्ड को हमने बोला तो सिली वर्ड निकला, तो इसका मतलब भी होता है सिली और फुलिश। सेज मतलब साधु संत महात्मा, इंटेलेक्चुअल। परसुएड मतलब किसी को कन्विंस करना, मनाना, पटाना। और डिसिडेंट वर्ड कहाँ से बना है? असेंट और कंसेंट। असेंट है और कंसेंट है, तो असेंट और कंसेंट का ऑपोजिट हुआ डिसेंट, तो डिसेंट मतलब होता है डिसअग्री करना, ठीक है। तो पांच शब्द हमने यहाँ पे याद कर लिए हैं। 55 हमारा पहले से था, 5 और हो गया है, यानी कि it makes it 60, it makes the number 60। 60 हमारे हो चुके हैं शब्द पूरे जो हमने अभी तक किए हैं क्लास में, 60 वर्ड्स, दैट इज ह्यूज। अब 7 बार आपके एग्जाम में कंसोलिडेट वर्ड पूछा गया है, देखते हैं ये शब्द कितने लोगों को याद है। कंसोलिडेट वर्ड जल्दी से।
नहीं आया? इन दोनों में कंफ्यूज हो क्या आप लोग? इन दोनों में कंफ्यूज हो क्या? देखो एक सिंपल सी चीज है, कंसोलिडेट करना, किसी चीज को कंसोलिडेट करना मतलब उसको सॉलिड बनाना, सॉलिड बनाना यानी कि मजबूती देना। तो कंसोलिडेट करना मतलब किसी को सॉलिड बनाना, सॉलिड बनाना यानी कि मजबूती देना, सॉलिडिफाई करना। So this is the correct answer. तो चाहे आप किसी को कंसोलिडेट में भी सॉलिड वर्ड आ रहा है, किसी को सॉलिड बनाना, मजबूत बनाना, और सॉलिडिफाई में भी वही वर्ड आ रहा है, किसी को सॉलिड बनाना, मजबूत बनाना। तो फिर सॉलिडारिटी वर्ड का मतलब क्या है? सॉलिडारिटी वर्ड का मतलब यूनिटी होता है, यूनिटी, ठीक है। तो हम सॉलिडारिटी वर्ड को भी सिनोनिम में रिलेट कर सकते थे, लेकिन अगर हमारे पास दोनों ऑप्शन है तो हम प्रायोरिटी सॉलिडिफाई को देंगे हमेशा। यूनिटी का भी मतलब मजबूती होता है, लेकिन सॉलिडिफाई का तो एग्जैक्ट मतलब होता है किसी को मजबूती देना। कंसोलिडेट का भी मतलब एग्जैक्ट होता है किसी को मजबूती देना, सपोर्ट देना, स्ट्रॉन्ग बनाना, ठीक है। तो ये दोनों ही हम आंसर कर सकते थे, पर दोनों हमारे ऑप्शन में है तो हम ज्यादा अप्रोप्रिएट वाले को मार्क करेंगे, यानी कि सॉलिडिफाई। और सॉलिडारिटी का मतलब हो गया हमारी यूनिटी, जब हम लोग एक साथ कोई काम करते हैं। गार्निश का मतलब हो गया किसी चीज को डेकोरेट करना, जैसे कि आपने एक प्लेन, प्लेन पनीर की सब्जी ठंडी ठंडी रख दी, वो लुक नहीं आएगा, लेकिन आपने उसको ऊपर से गार्निश किया है छोटे छोटे मिर्च से, धनिया से, तो वो बहुत अच्छा लगेगा। तो चाहे आप, अ, डेकोरेट बोलो चाहे आप ऑर्नेट बोलो, दोनों का मतलब होता है गार्निश करना, ठीक है। और स्प्लिट का मतलब क्या हो जाएगा? स्प्लिटिंग अलग अलग, जैसे बा-, बालों में भी आपने देखे होंगे नीचे की तरफ स्प्लिट एंड्स हो जाते हैं। स्प्लिट एंड्स मतलब जब ऐसे अलग अलग इंसान हो जाता है। तो कंसोलिडेट का उल्टा होता है स्प्लिट करना, डिवाइड करना, ठीक। चलो, तो हमारे पास पांच और शब्द हमने याद कर लिए हैं, 65, और हमने यहाँ पे दो, अ, डेकोरेट, ऑर्नेट एक नया वर्ड किया, ऑर्नेट एक नया वर्ड किया, तो हमारा प्लस थ्री चल रहा है, ठीक, 65 हो चुका है। चलो जी, tata bye bye, take care. And, uh, सभी लोग जो भी इस लेक्चर को लाइव और रिकॉर्डेड देखेंगे, do not forget to write a comment. मैं देखना चाहती हूँ आपको कितना फर्क पड़ा है। और साढ़े सात बजे डेली Vocab का और The Hindu का लेक्चर होता है lab पे, अगर नहीं पता है तो मैंने बता दिया, उसको जरूर अटेंड किया करिए लाइव, ठीक। चलिए जी, tata bye bye, take care and I really enjoyed, I really enjoyed a lot with you guys. Bye bye.